सुन मेरे उस रूप को अरजुन बोले श्री भगवान है योगा प्यास कर जिसे तु अवश्य लेगा जान है कहूंगा अब विक्यान सहत तेरे लिए उस ग्यान को जान जिसे फिर जान ने योग्य बचे नशेश इनसान को सिथी है तू प्रैत्न करता कोई एक हजार में एक आदी ही जानता मुझे यथार्थ आकार में विभाजित है जड़ प्रकृती मेरी आठ प्रकार में नभ प्रित्वी जलवायु अगनी मन बुद्धी एहंकार में जड़ प्रकार में जीवरूप जैतन प्रकृती मेरी दूजी महान है धारण है जग सारा इस से बोले श्री भगवान है इनी दो प्रकृतियों से हर प्राणी जन्म पाता करता जग की उत्पत्ती और प्रले भी मैं लाता कून थे हुए हैं मुझ में सभी एक धागे में मनी समान मुझ से अलग ना कोई प्राणी मैं हूँ सर्वशक्ति मान जल में मैं रस चंद्रगार्य सूर्य में प्रकाश हूँ वेदो में मैं ओम गुंजता ध्वनी बन आकाश हूँ हूँ लगको लगषा हूँ हूँ लगको झाल झाल अगनी में मैं तेज हूँ और धरा में गंध पावन हूँ तपस्वियों में तप हूँ मैं प्राणियों में जीवन हूँ हे अरजुन मैं शक्ति भी हूँ तेजस्वी इनसानों की हर प्राणी का दीबी जुहू बुद्धी बुद्धी मानों की काम ना सकती रहित मैं पल भी हूँ बलवान में धर्म सम्मत मैं थुन भी हूँ हर प्राणी इनसान में सत्व रज्तम तीनों गुण भी भुत्पन न होते मुझ से हैं परंतु रहता मैं उन मेना वे ही रहते मुझ में हैं मुझ में बुद्धी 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 में इनी त्री गुणों से मोहित यह सारा संसार है जान मुझ अभिनाशी को जो निरगुण निराकार है बड़ी दूस्तर त्रिगुण मैं है मेरी दैवी माया तर गया इस माया से वो मेरी शरण जो आया मेरी शरण नाले ते दुष्ट नीज मूर्ख इंसान आसुरी स्वाभाव है जिनका माया से अपहत ग्यान भज ते जो पुन्यात्मा मुझ को होते चार प्रकार के क्यानी विपदा ग्रस्त जिक्यासो धन एच्छुक विचार के क्यानी विपदा ग्रस्त जिक्यासो धन एच्छुक विच्छुक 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 क्यानी विच्छुक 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 विच् अतिश्रेष्ठ इन सब में मेरा भक्त जो ग्यानवान है वही है प्रिय अट्यन्त मुझे बोले श्री भगवान है उदर सभी है पर ग्यानी रूप मेरा कहलाता स्थिर होकर मुझे में ही वो उत्तम गती है पाता कई जन्म बात शर्ण मेरे दुरलभ महात्मा आता सर्व व्या पीवा सुदेव है ग्यानी जान वो पाता देवी देवताओं को तो पूझते वही लोग है हर लेते हैं ग्यान जिन का काम सुख और भोग है हर लेते हैं अपने अपने स्वभाव से सब करते अनुष्ठान है करते वे उपास ना कर पालन विधिविधान है होती जिस देव पूझन की इच्छा श्रधा वान की उसी देव में स्थ करता श्रधा उस इंसान की इसी श्रधा से करता वो उस देव की उपासना मैं ही पूरी करता उनके मन की समस्त कामना फल अरसी उपासना का सीम इतना अश्वान है जाते देव लोक को ऐसे अल्प बुद्धी इंसान है जाते बुद्धी इंसान है बुद्धेन के mambo मैं च्रधा उसाना जाते बुद्धी इंसान है जाते विस χ cheating परन्तु मेरे भट सभी मुझे को ही पाते हैं प्राप्त वोकर परब्रम्ह को परमधाम वेजाते हैं मेरा है आकार यही पुद्धीन ये मानते अविनाशी अनुतम मेरे रूप को नहीं जानते छिपा रहूं योग माया से मैं दिखो ना हर किसी को जान न पाते मूर्ख मुझे अजन में अविनाशी को भूत भविश्य और वरत मान सभी का है भान मुझे मैं जानूं हर प्राणी को पर जाने न इनसान मुझे कि अप्राणी न आ ये जानूं आव अविनाशी ते रहा है और जान आव प्राणी ते ते बढ़ने तक भूब ड़्ड़ दिखो अनुतम मुझे इच्छा देश से जन्म लेते सुक दुख इस संसार में इसी मोह में फस कर प्राणी भटक रहे अन्धकार में करते हैं जो पुन्य कर्म नश्ट हुए सब पाप है छोड़ के राग द्वेश मोह करते मेरा जाप है मुक्ति हैं तू प्रयत्न करते जो जरा और मरण से आश्रेले मेरी भक्ति का आते मेरी शरणवे ब्रह्म और सकाम कर्म को ये सजन पहचानते अध्यात्म के तत्व को भी पूर्ण रूप से जानते अधी भूत अधी देव मुझे जो अधियक्य है मानते अंतकाल में भी मुझे वे स्थिर्चित है जानते स्थिर्चित है जानते स्थिर्चित है जानते स्थिर्चित है जानते